तो क्या बेजान चीजों का आप पर असर पढ़ता है? हाँ, अगर आप पढ़ने देते हैं तब आप इस धर्ती पर एक मात्र जीव हैं जिसे अपने जीवन को खुद गढ़ने की आजादी दी गई है इंसान इसी आजादी से दुखी है अच्छी किस्मत के लिए आप इसे अपनी जैब में रखे अगर यह आपके उंगली पर होगी तो लोग सोचेंगे कि आप सर भारती समाज में जब लोगों को कोई परिशानी होती है मान लेते हैं कि कोई बिमार है तो तीन तरह के लोग होते हैं पहले वो जो अस्पिताल जाएंगे दूसरे वो जो मंदिरों की और भागेंगे और फिर तीसरे वो लोग हैं जो जो जोतिशी के पास जाएंगे तो हमें असल में शुरू से ही सिखाया जाता है कि बेजान चीजे और हमारे आसपास की चीजें हमारे जीवन को कंट्रोल करने की ताकत रखती है मिसाल के लिए ये मिसाल के तौर पर मेरी मा ने दो-तीन साल पहले मुझे एक अंगूठी पहनने के लिए कहा था जिसमें एक रत्न लगा था मैंने आज भी पहनी हुई है तोकि मा ने कहा है आपको इसे उतारने की जरुरत है वरना लड़के सोचेंगे अच्छी किसमत के लिए इसे अपनी जेब में रखिया अगर आपकी उंगली में होगी तो वो सोचेंगे कि आप देखिए मानव जीवन इस तरह से बना है खासकर इंसान का जीवन सभी जानवरों के लिए प्रकृति ने इस पश्ट रास्ता तय कर रखा है वो क्या कर सकते हैं और क्या नहीं कर सकते उनका जीवन दो रेखाओं के बीच चलता है वो उससे नीचे नहीं जा सकते वो उससे उपर नहीं जा सकते उन्हीं के भीतर वो जीते हैं इसी लिए वो इतने आश्वस्त दिखते हैं और वो शांती मैं होते हैं जब उनका पेड भर जाता है तो वो पूर्ण शांत हो जाते हैं क्या आपने ये देखा हैं? अलो? क्या आप मेरे साथ बात कर रहे हैं या नहीं? क्या आप सभी जानवारों में देखते हैं कि जब उनका पेड भरा होता है तो वो शांती मैं होते हैं लेकिन इनसान सोचते हैं या उन्हें सिखाया जा रहा है कि शांती जीवन का अंतिम लक्ष है एक भैंस पेड भरा होने पर शांती से बैठती है और आपके लिए वो अंतिम लक्ष है कितनी शर्म की बात है जो काम एक भैंस भर पेड घास खाकर या जो भी वो खाती है उसे खाकर कर सकती है उसे आप अंतिम लक्ष की तरह मानते हैं क्या ये शर्म की बात नहीं है? मैं आपसे पूछ रहा हूँ. लेकिन, ये इसी तरह सिखाया जा रहा है. शांती आपके जीवन का चरम लक्षे है. लेकिन, अगर बुन्यादी चीजों पर आएं, अगर आप आज शांती पूर्ण नहीं है, तो क्या आप आज भोजन का आनन्द ले सकते हैं? हम? नहीं? क्या आप सड़क पर घूमने का आनन्द ले सकते हैं? क्या आप अपने आस पास कुछ लोगों के संग साथ का आनन्द ले सकते हैं? नहीं, अपने जीवन में किसी भी चीज़ का आनन्द लेने के लिए, चीज़ों का हमारे उपर असर पड़ता है, खास कर निर्जीव चीज़ों का, रतन और हीरे और वैसी चीज़ें और ग्रह भी, देखिए प्रित्वी की प्रकृती, देखिए, प्रित्वी की प्रकृती का इस पर मौझूद जीवन पर कुछ खास असर होता है, आप देखेंगे कि पूर्णिमा के दिन और अमावस्या के दिन, कई जानवर कुछ खास तरीकों से सिर्फ इसलिए बरताव करते हैं, क्योंकि वो इससे प्रभावित होते हैं, आप लाखों टन पानी से भरा महासागर उपर उठ पाता है, तो जब आपके शरीर का 72 प्रतिशत हिस्सा पानी है, तो क्या आपको लगता है कि ये बिल्कुल उपर नहीं उठेगा? ये उपर उठता है. तो मुझे नहीं पता अगर आप इसके प्रति सचेतन हैं, लेकिन भारत में ज्यादतर लोग जानते हैं, सिर्फ भारत में ही नहीं, कहीं भी, जहां भी पागल खाने हैं, वहां लोग इसके प्रति सचेतन हैं, पूर्णिमा के दिन और अमावस्या के दिन लोगों के मन में शांती का स्तर ज्यादा हो जाता है तो लोगों को लगता है कि आम आवस्या और पूर्णिमा से पागलपन होगा नहीं ये सच नहीं है अगर आप बहुत प्रेम्माई है तो पूर्णिमा के दिन आप ज्यादा प्रेम्माई जो लोग ध्यान करना चाते हैं, वो पूर्णिमा का दिन चाते हैं, जो थोड़े पागल होते हैं, वो पूर्णिमा का दिन नहीं चाते असल में ये आपके गुन को बढ़ा देती है बेशक आज एक दूसरे तरह का किताबी विज्ञान चल रहा है जो सिर्फ प्रयोक शाला में होने वाली चीज़ों को देखता है किसी दूसरी चीज़ पर ध्यान नहीं देता वो लोग कहते हैं कि ये सब बकवास है, नहीं अगर आप अपने शरीर पर ध्यान देते हैं, तो बिना उपर देखे, बिना कैलेंडर को देखे आप खुद से जान जाएंगे कि पूर्णिमा कब है, हम आवस्या कब है अगर आप अपने सिस्टम पर परयाप्त ध्यान देते हैं, क्योंकि आपके सिस्टम में खास बरताव देखता है लेकिन इंसान के साथ समस्या ये है, या लोग इसे एक समस्या की तरह देखते हैं अगर आप किसी संभावना की पूरी खोजबीन नहीं करते, तो आपकी द्रिष्टी में वो एक समस्या जैसे दिखती है एक समस्या हमेशा एक समभावना होती है, है ना? आपको ये अच्छी नहीं लगी? जो एक समभावना है, अगर आप उसकी खोजबीन नहीं करते, अगर आपको ये एसास नहीं है कि समभावना क्या है, तो वो आपको एक समस्या जैसी लगीगी तो क्या बेजान चीजों का हम पर असर पड़ता है हाँ अगर आप पढ़ने देते हैं तब क्योंकि ये इनसान के विडंबना है कि आप जो हैं वो प्रकृती द्वारा तै नहीं किया गया है उसे आपके लिए खुला छोड़ दिया गया है आपके लिए खुला होने का मतलब है कि आप इस धर्ती के एक मात्र जीव हैं जिसे अपने जीवन को खुद गढ़ने के आजादी दी गई है क्या ये छोटी बात है ये लाखों वर्षों के विकास का नतीजा है कि एक कोशिका वाले जीव से शुरू होकर इन सभी जीवों के बाद इन करोडो रूपों के बाद आज यहां हम बैठे हैं ये एक मात्र जीव है जो अपने जीवन को जैसा चाहे वैसा गढ़ सकता है हर दूसरे जीव को प्रकृती के नियमों से जीना पड़ता है हम अपना जीवन खुद गर सकते हैं इसी आजादी से इनसान पीड़ा पा रहे हैं अगर आप अपनी गुलामी को भुगत रहे होते तो ये ठीक था अगर आप अपनी आजादी को भुगत रहे हैं तो आप एक आपदा हैं, है ना? आप अपनी दास्ता को भुगत रहे हैं आप किसी चीज में बंदे हुए हैं आप उसकी पीड़ा से रहे हैं ये समझ आता है लेकिन आप इसलिए दुखी हैं क्योंकि आप आजाद हैं ज्यादतर इनसान इसलिए दुखी हैं क्योंकि वो आजाद हैं वो हमेशा हर समय खुद को किसी इनसान या किसी चीज से बानने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि आजादी उन्हें डराती है क्योंकि आजादी एक मार्ग रहित रास्ता है आजादी एक खुला एलाका है कोई तयर एका नहीं है क्योंकि कोई तयर रास्ता नहीं है तो ज्यादा तर लोग आतंकित महसूस करते हैं लेकिन मानव जीवन में सबसे बड़ी चीज आजादी है कैसा नहीं है? इस संस्कृती में सबसे महतुपून इश्वर नहीं है, स्वर्ग नहीं है बलकि मुक्ती, मोक्ष, आजादी ही सबसे महतुपून है ये स्थापित हो चुका है कि आप जो भी करें, आपको मुक्ती खोजनी चाहिए आप अपने जीवन के साथ जो चाहे कर सकते हैं पर वो प्रक्रिया आपकी मुक्ती की ओर होनी चाहिए आपको हर दिन आजादी के उचे से उचे स्तर की ओर बढ़ना चाहिए वरना आपके जीवन का कोई फाइदा नहीं है क्योंकि आप जीवन के प्रक्रिया में उलज रहे हैं अगर आप स्वर्ग भी जाते हैं तो वो भी एक उलजाव ही है देखे, मुझे यकीन है कि आपने IIT में एड्मिशन मिलने के पहले आप अपी भी बॉम्बे लगा रहे हैं ठीक है? मैं देख रहा हूँ आपके IIT में दाखेले से पहले जब आपने अपना जो भी एंटरेंस टेस्ट या जो भी लिखा था केवल एक चीज थी कि किसने किसी तरह है मैं अंदर पहुँचना चाहता हूँ मैं अंदर होना चाहता हूँ क्योंकि ये स्वर्ग जैसा है स्वर्ग में घुस्न जैसा चाहे जो हो जाए मैं एडमिशन चाहता हूँ मैं सिर्व यही चीज चाहता हूँ अंदर पहुँचने के बाद देखे कितनी समस्या है मैं आपसे एक आसान सवाल पूछ रहा हूँ इस धर्ती पर होते हुए क्या आपके पास कोई सबूत है कि आप पहले से ही स्वर्ग में नहीं है और इसे बर्बात कर डाल रहे हैं क्या आपके पास कोई सबूत है मान लीजे कि आप इस सौर मंडल से ओड़कर बाहर चले गए और फिर पूरे सौर मंडल को देखा जो भी ये 12-14 ग्रह और उब्रह हैं इन सभी के बीच क्या पृत्वी निश्चित रूप से एक स्वर्ग लोग जैसी नहीं दिखती आया नहीं केवल आजादी को महत्व देती है हम स्रिष्टी और स्रिष्टी करता से भी आजाद होना चाहते हैं मुक्ती, मोक्षी, चरम मूल्य है क्योंकि ये एक दार्शनिक मूल्य नहीं है ये एक धार्मिक मूल्य नहीं है ये ऐसी चीज है जिसके लिए हर जीवन लालसा कर रहा है बात सिर्फ इतनी है कि ज्यादतर इंसानों के पास दूर द्रिष्टी नहीं है तो वो इसकी लालसा खिष्टों में कर रहे है देखे लोग अभी जो भी चाह रहे है अगर उनके पास कुछ नहीं है तो वो कहेंगे अगर मुझे रोज 100 रुपए मिल जाएं तो शिव जी मुझे बस इतना ही चाहिए ऐसी प्रार्तना होती है 100 रुपए उपर से गिरे 100 रुपए ठीक है ठीक है ठीक है तीन दिन 100 रुपए मिले ठीक है चौते दिन सिर्फ सौ रुपए, अरे शिव जी, आपकी समस्या क्या है, क्या आप इतने गंजूस हैं, कम से कम रोज एक हजार रुपए दीजिए, ठीक है, एक हजार रुपए का नोट गिरा, क्या ही असली नोट है, हजार रुपए का नोट? नहीं, ठीक है, दो हजार रुपए गिरे हैं, मैं इसे लेकर परिशानी में नहीं पढ़ना चाहता है, सद्गुरु के लिए हजार रुपए कहां से गिर रहे हैं, उनके पास कहां पर रहे हैं, नहीं, दो हजार रुपए गिरे, आपने हजार मांगे, दो हजार गिरे, पढ़ता कि कितने पैसे मिलते हैं, थोड़ा और थोड़ा और थोड़ा और चाहिए, है ना, ये पैसे के बारे में नहीं है, लोगों को लगता है कि ये पैसे के बारे में, लोग सोचते हैं कि ये दौलत, ताकत, सुख, प्रेम, ज्यान के बारे में हैं, नहीं, ये सभी अलग पर आँसल में आप विस्तार खोजक रहे हैं क्योंकि आप घुतन महसूस करते हैं अगर हम आपको बहुत इंसिए तक और आप इंससा वर्यों कि और देखेंगे together तो इनसान के भीतर कुछ ऐसा है जो असीम रूप से विस्तार करना चाहता है इसका मतलब है कि आजाद हो जाना चाहता है और कुछ नहीं अगर इस पर सावधानी से गोर करें, भीतर मौझूद जीवन की प्रकृती को देखें तो ये एक असीम तरीके से विस्तार करना चाहता है एक मातर चीज जिसकी एलालसा कर रहा है वो है असीम हो जाना इसका मतलब है कि आजादी चाह रहा है इसी लिए संस्कृति में हमने सबसे ज्ञाद przeci ya मोक्ष को दिया जिसका मतलब है आजादी ना कि स्वर्ग क्योंकि स्वर्ग बस एक दूसरी जगा है हो सकता है कि वो रहने की थोड़ी बहतर जगा हो लेकिन थोड़े समय बाद वह ही परिशानी होगी है ना